इन चीजों की असली दाम आज तक आप नहीं जानते थे और कैसे अगर आप पूरी घूमने आओगे तो आपको दिल की बीमारी कभी नहीं होगा और बो कैसे? और कैसे इस जीबने अब तक जिन्दा रहा? जबकि ये ताजमहल से भी पुराना है और इन इंफ्लूएंसर्स के मेहेंगे चीजे देखने के बाद बॉलिवुड के अक्टर्स भी गरीब दिखने लगेंगे भाई वीडियो बहत मज़ेदार है तो तीन गिन्ने तक लाइक कर दो मुझे पता है अपने कर दिया होगा चलिए फिर सुरू करते हैं कैसे अगर आप पूरी जगनना धाम घूमने आओ तो आपको हार्ट अटैक नहीं आएगा लगता है मैं कुछ ज्यादा बोल रहा हूँ पर ये फैक्ट रियल है और ये इसी लिए सच है कि जो लोग ज्यादा घूमना फिरना पसंद करते हैं उनका दिमागी हेल्थ अच्छी रहती है और इसके साथ ये भी देखा गया है कि जो लोग ज्यादा घूमना पसंद करते हो उनकी दिल की सेहत भी अच्छी है इसकी कोई साइंटिफिक प्रूफ तो नहीं है पर ये देखा गया है कि घूमने फिरने वाले लोगों में डिप्रेशन जैसी बीमारी भी बहत कम पाई जाती है भाई हम सब को मालूम है कैसे बड़े बड़े इंफ्लूएंसर्स कितना ज्यादा पैसा कमाते है बो सिर्फ कमाते नहीं है वलकि उन पैसों से महेंगे चीज भी खरीदते है आज हम आपको इन ही किसी लोगों के बारे में बताएंगे इन में से एक है काईली जेनर इनके पास एक पूरा का पूरा घर है पर्स का और ये अपनी एक स्पांसर पोस्ट पर प्वार्स करोड चार्ज करती है इनकी आगे तो बोलिवोड की एक्ट्रेस भी शर्मा जाए और कार तो सबको पसंद ही है पर इंडिया में रहने वाले नसीर खान जो एक सोशल मीडिया इंफ्लूएंसर है उन्होंने इंडिया की सबसे दामिकार मैक लोरेन खरीदी है इनकी जो कार की कलेक्शन है उसकी कुल कीमत 60 करोड है हाँ अपने सही सुना बैसे MC स्टेन के बारे में अपने सुनी ही होगी इनके पास तो 8,000 से भी ज्यादा के महंगे जूते है और 6,000 के 2 या 3 करोड की डायमंड की चेंज है 30 से 4 करोड के कार्स है और रोजाना पहनने वाले शर्ट्स और पैंट्स की कीमत 4 से 5 लाख के आसपास होती है यार हम लोग बहुत सारे चीज दुकान से खरीदते है असल में मेकिंग चार्ज से असल चीज की दाम बहुत कम होती है जो की रिसेलर तक आते आते बहुत कम हो जाती है जैसे मानलोग कुरकुरे की पैकेट जो है उसकी मेकिंग चार्ज असल में 2 रुपय है पर हम तक पहुँचने तक वो 5 रुपय की हो जाती है और एक चीज है बहुत ही फैमस मैकी उसकी मेकिंग चार्ज हिडन रखा गया है पर हमें जो मालुम चला वो ये है कि चिप्स होते है उनकी मेकिंग प्राइस तो लगवग 5-6 पैसे होते है पर उनको आप तक आते आते 10 रुपया हो जाता है क्या आपको ये पहले मालुम था कि कुट्टे जो है बो इनसान को अपनी पहली पसंद मानते है या फिर कह सकते हैं मानते है और ये चीज में नहीं कह रहा ये प्रमानित भी हो चुकी है असल में एक MRI स्कैन हुआ था कुट्टो की और उनको ये पता चला कि कुट्टे हम इनसान को अपनी पहली पसंद मानते है और इनसान की गंध को सबसे अधिक पसंद करते है ये फैक्ट जानके आपको शौक लग सकता है पर ये एकदम सच है ये बोलता है कि जो भी लोग है जिनकी नीले आँख है उन सब की जो पूरबज है वे एक ही है असल में लाखों सालों पहले इनसान के अंदर एक जेनेटिक म्यूटेशन होने की कारण हमारा आँखों का रंग बदल के नीला हो गया उसी दिन से इनकी जो बनसज है उनकी नीली आँख होते हुए आ रही है हे न गजब इसी बात पर एक लाइक कर दो ये जो जीब आप देखने वाले हो इसकी उम्र करीब 400 साल है या फिर कह सकते हो कि ये ताजमहल से भी पुराना है इसका नाम हे ग्रीन लैंड की शार्क उम्मीद किया जा रहा है कि इसकी जन्म करीब 1627 को हुई होगी जब ये बात रिसेर्चेर्स को पता चली वे भी दंग थे पर ये बिलकुल सच है आखिर तक देखने के लिए धन्यवाद मिलते है अगली वीडियो में जाते जाते वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना ये तो आपको पता चल गया है पर क्या आपको स्कूल्स के इंडराब ने पनिश्मेंट के बारे में पता था